क्या आपको ये Solar Flare दिखा नीचे, जहाँ मैं एरो पॉइंट कर रहा हूँ? ये चीज भारत के साइंटिस्ट ने एक दिन पहले ही प्रिडिक्ट कर ली, पर कैसे और क्यों? तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे भारत के Space weather कैपेबिलिटीज के बारे में। इस वीडियो के मोस्टली तीन पार्ट्स है। पहले तो sun की मस्ती, दूसरा भारत के साइंटिस्ट का काम और तीसरा इंडिया की मस्ती। देखो, सूरज हमें यहाँ से काफी कूल और काम दिखता है, पर वो है नहीं। काफी चीजें चलती रहती है उसके ऊपर जो हमें इम्पैक्ट कर सकती है बहुत बुरी तरह। जैसे अगर एक एग्जाम्पल दूं तो 1859 में एक बहुत बड़ा Solar storm हुआ, जिसे पॉपुलरली Carrington event कहा जाता है। इसने उस जमाने के जो भी टेलीग्राफ लाइंस थे सबको उड़ा दिया, काफी जगह आग भी लगी। आज, आज अगर ऐसा कुछ होता है तो काफी बड़ा लॉस हो सकता है, क्योंकि आज टेलीग्राफ लाइंस के बजाय हमारे पास बहुत कुछ है, सैटेलाइट्स है, हमारे बड़े-बड़े ग्रिड्स है जो इलेक्ट्रिसिटी कैरी करते हैं, तो ये काफी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो क्या आपने सनस्पॉट्स के बारे में सुना है? हम सबने सनस्पॉट्स के बारे में सुना है, पर कभी अंदर नहीं गए। तो सनस्पॉट्स सूरज के सतह पे डार्क रीजन्स होते हैं। अब ये इसलिए डार्क है क्योंकि ये रिलेटिवली कूल है दूसरे पार्ट से। रिलेटिवली कूल मतलब गर्म है ये, पर उतने गर्म नहीं है जितने बाकी के पार्ट्स है sun के। अब ये इसलिए होता है क्योंकि वहाँ मैग्नेटिक फील्ड इतनी स्ट्रांग है कि हीट को एस्केप नहीं करने मिल रहा है। सनस्पॉट साइकिल भी एक चीज होती है, मतलब कभी-कभार आपको sun पे बहुत सनस्पॉट्स दिखेंगे, कभी-कभी बहुत कम दिखेंगे। इसे कहते हैं सनस्पॉट साइकिल, या कुछ लोग सोलर साइकिल, अलग-अलग नाम है। तो जब ज्यादा, सबसे ज्यादा स्पॉट्स होते हैं तभी सोलर मैक्सिमा कहा जाता है, और जब मिनिमम होते हैं तब सोलर मिनिमा। अभी ये हर 11 साल चेंज होता रहता है, मिनिमा से मैक्सिमा। करंटली हम मिनिमा में है। अब ये सब इसलिए होता है क्योंकि sun का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो काफी कॉम्प्लेक्स है। देखो, sun के ऊपर जो है वो प्लाज्मा है, प्लाज्मा भी घूम रहा है, इक्वेटर पे उसकी अलग स्पीड है, उसके पोल्स पे अलग स्पीड है, तो काफी टैंगल्ड अप हो जाता है ये मैग्नेटिक फील्ड। अभी कुछ जगह आप देख सकते हो कुछ टैंगल्स होने लगते हैं, ये आपने इमेज देखा होगा जहाँ कोरोना ऊपर जा रहा है और नीचे आ रहा है ऐसे केव की तरह। तो ये जो है ये कभी-कभी टैंगल स्नैप कर सकते हैं और एक Solar Flare रिलीज कर सकते हैं, या तो एक कोरोनल मास इजेक्शन, या कभी-कभी दोनों। अभी देखो, Solar Flare और कोरोनल मास इजेक्शन ये दोनों अलग चीजें हैं, ऑल्दो रिलेटेड हो सकती है। Solar Flare एक बर्स्ट ऑफ एनर्जी है, जैसे एक्सरेज हुआ, ये लाइट स्पीड से ट्रेवल करती है, मतलब जैसे ही वो sun से निकलेगी 8 मिनट में धरती अगर है उसके, आ, मतलब उसके वे में धरती है तो धरती को हिट करेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है प्रिडिक्ट करना, क्योंकि हमें टाइम नहीं मिलता है Solar Flare के साथ, वो वहां स्टार्ट हुए और हिट कर देंगे हमें, और अगर बहुत ज्यादा एनर्जी से आए तो फिर लग गई। दूसरा है coronal mass ejection. Coronal mass ejection में लिटरली कोरोना का जो पार्ट है sun के ऊपर का, उसका मास यानी उसके टुकड़े टुकड़े आ जाते हैं, उसका जो पार्ट है हमारी तरफ या जो भी पाथ है उसकी तरफ चले जाएंगे। अब इसका एक अच्छा है कि ये उतना फास्ट नहीं है, तो इसे 1 से 3 दिन लग सकते हैं अगर धरती उसके वे में है तो, तो हम प्रोटेक्टेड रह सकते हैं इससे, सीधा बंद करके ग्रिड। अब आइडियली हमारे मैग्नेटिक फील्ड्स हमें प्रोटेक्ट करते हैं छोटे मोटे इवेंट से, सोलर इवेंट से वगैरह, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड से डिफ्लेक्ट होके वो ऊपर चले जाते हैं, कुछ वापस आके पोल्स तक चले जाते हैं, फिर आपको वो दिखते हैं अरोराज या नॉर्दर्न लाइट्स जिसे कहते हैं वो हमें दिखते हैं। धरती पे ही नहीं, सैटर्न जैसे प्लैनेट्स पे भी ये होता है। पर अगर Carrington event जो मैंने कहा वैसे कुछ आ जाता है तो इतना बड़ा मास आता है और हमारे मैग्नेटिक फील्ड को पूरा स्क्वीज कर देता है और एक जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म बना देता है। अब ये बहुत डेंजरस है ग्रिड्स के लिए, हमारे सैटेलाइट्स के लिए या जो भी लंबे कंडक्टर्स है। पर क्यों ऐसा क्यों? देखो, जब आप ऐसे स्क्वीज करते हो मैग्नेटिक फील्ड को, आप kind of magnetic flux change कर रहे हो पूरे धरती के आर पार। और अगर आपने science में या आई थिंक इंजीनियरिंग में भी अगर आपने वो फैराडेज लॉ ऑफ इंडक्शन पढ़ा है तो आपको पता होगा जब भी आप एक लंबा कंडक्टर हो, कंडक्टर मतलब जो भी चीज जहां से आप बिजली पास कर सकते हो, उसके around changing magnetic flux pass करते हो तो उसके अंदर करंट इंड्यूस होता है उस करंट कंडक्टर के अंदर। तो अभी जैसे हमारा ग्रिड्स हो गए या टेलीफोन लाइंस हो गए या छोटे मोटे पोल्स जहाँ अपने स्ट्रीट लाइट्स वगैरह कनेक्टेड है, वो हैंडल नहीं कर पाएंगे इतना सारा करंट, और जो भी उसको कनेक्टेड है सब जल जाएगा या खत्म हो जाएगा। अब मोस्ट केसेस में ग्रिड्स को काफी सारे सेफ्टी मेजर्स होते हैं, बट ऐसे नेशनल लेवल पे किसने टेस्ट किया इतने बड़े इसमें ग्रिड। अब मोस्ट केसेस में यूएस के एजेंसीज है जैसे नोआ, एन ओ ए, तो उनकी एजेंसीज हमें ऑलरेडी इन्फॉर्म कर सकती है कुछ ऐसे होने वाला है वगैरह जो भी है, या वार्निंग दे सकती है उनके काफी सारे सैटेलाइट्स है नासा के वगैरह देखते हुए। पर इंडिया के पास क्या है, भारत के पास क्या Space weather कैपेबिलिटीज है? अगर आप science की दुनिया से हो तो आपने आईसर सुना होगा। आईसर यानी जो इंस्टीट्यूट्स है, छह इंस्टीट्यूट्स है पूरे भारत में, उसमें से एक है आईसर कोलकाता। आईसर कोलकाता में एक सेंटर है जिसका नाम है centre for excellence in space sciences in India, यानी Cessi. Cessi मोस्टली काम करता है हीलियोफिजिक्स के साथ, पर उनके दूसरे फील्ड्स भी है, जैसे उन्होंने लाइगो इंडिया के साथ भी कंट्रीब्यूट किया है। लाइगो इंडिया अगर आपको नहीं पता, हमारी आने वाली ग्रेविटेशनल वेव ऑब्जर्वेटरी है, उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया, काफी पॉपुलर था वो, जाके देख सकते हो, नहीं पता तो। तो इन्होंने क्या किया वो पहले बोलता हूँ और फिर वो समझाता हूँ तो आपको फ्लो पता चले। अगस्त 27, 2021 Cessi ने रिपोर्ट किया कि sun के काफी एक्टिव रीजन्स है जो अर्थ के तरफ फेस कर रहे हैं या पोटेंशियली फेस करेंगे। तो उन्होंने सेकंड ट्वीट में रिपोर्ट किया कि उनका algorithm जो है फ्लैग कर रहा है कि एक्टिव रीजन 12860 इसमें फ्लेयर पोटेंशियल है। फ्लेयर पोटेंशियल मतलब वो Solar Flare उससे आ सकता है। और वर्स ये था कि वो रोटेट कर रहे थे धरती की तरफ। देखो sun के ऊपर उल्टा है, sun के ऊपर आपकी राइट साइड वेस्ट है और लेफ्ट साइड ईस्ट, तो वो वेस्ट की तरफ जा रहा था, मतलब राइट साइड की तरफ रोटेट कर रहे हैं। आप ये एनिमेशन में देख सकते हो। तो वो सेंट्रल मेरिडियन की तरफ आ रहे थे, एग्जैक्ट सेंटर जो और धरती को फेस कर रहा था। और फिर ट्वेंटी अगस्त को ये कंफर्म हुआ कि एक्चुअली फ्लेयर हुआ और वो धरती को हिट किया। इनफैक्ट काफी जगह आयरन आयोनोस्फेरिक डिस्टर्बेंसेस मिले थे और वो सीधा सीधा इंडिया के ऊपर था। काफी जगह रेडियो ब्लैकआउट्स भी हुए, मतलब हुए रहेंगे, और अगर आप तभी रेडियो वगैरह सुन रहे रहेंगे उस टाइम तो आपको फील हुआ रहेगा वो डिस्टर्बेंस। अभी ये जो फ्लेयर था वो एक एम क्लास फ्लेयर था। एम क्लास मतलब क्या? देखो ये फ्लेयर के एनर्जी लेवल्स पे क्लासेस होते हैं। ये एनर्जी वाट्स पर मीटर स्क्वायर में मेजर होती है, यानी कितना वाट्स ऑफ एनर्जी है पर मीटर स्क्वायर। सबसे हाईएस्ट होता है एक्स क्लास, उसके बाद आता है एम क्लास, उसके बाद आता है सी क्लास और फिर ए क्लास। ये टेन टाइम्स में डिवाइडेड है, मतलब M class is ten times C और X class is ten times M. कभी कभी एक्स वन क्लास भी हो सकता है जो और भी ज्यादा पावरफुल होता है। और ये Solar Flare डेंजरस हो सकते हैं सैटेलाइट्स को पोटेंशियली, स्पेशली तभी जब आपके इंसान हो ऑर्बिट में। तो अभी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जो एस्ट्रोनॉट्स है या फ्यूचर में जब गगनयान के एस्ट्रोनॉट्स होंगे तभी। यहाँ फन फैक्ट या मजेदार चीज ये भी है कि अपने Chandrayaan 2 ने भी ये फ्लेयर डिटेक्ट किया। देखो Chandrayaan 2 के ऊपर एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है XSM यानी एक्सरे सोलर मॉनिटर। ये जो है उसका ग्राफ है उस दिन का अगस्त 26 से लेकर, आप देख सकते हो ट्वेंटी अगस्त के टाइम एक पीक है और राइट में क्लासेस है, तो आप देख सकते हो एम क्लास पीक था। तो ये ये काफी खूबसूरत है। रेयरली ऐसा चांस मिलता है कि मैं आपको ऐसे कोऑर्डिनेट करके अपने इंस्ट्रूमेंट्स और उनके इंस्ट्रूमेंट्स का एक रिजल्ट दिखाऊं, तो ये काफी मजेदार था। मुझे पता है ग्राफ के बारे में कुछ ज्यादा ही बात कर रहा हूँ, पर ये जो वेबसाइट है ये बहुत खूबसूरत है। पीआरएल अहमदाबाद इसे मेंटेन करता है। ये ऑलमोस्ट रियल टाइम डेटा दिखाता है Chandrayaan 2 से XSM का। कुछ एक दिन का डिले होगा मैक। तो ये मैं वेबसाइट लिंक कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। नील भाई ने मुझे रेफर किया था इसे, मस्त वेबसाइट है, I think one of my favourite. तो ये ये एक मस्त चीज थी, आप देख सकते हो। ये ब्रेक्स इसलिए बीच में डेटा के क्योंकि Chandrayaan 2 मून के आर पार जा रहा है, राइट, तो बीच बीच में उसे नहीं मिलता है डेटा जब वो दूसरी तरफ जाता है चांद के। तो ये algorithm काम कैसे करता है, ये काफी फैसिनेटिंग है। तो मैंने बात की Dr. Dibyendu nandi से, जो प्रोफेसर है Cessi IISER में। वो काफी एंथुजियास्टिक थे, स्पेशली कि उन्होंने नोआ से पहले डिटेक्ट किया ये सब, और नो कम बजट में, मतलब नोआ के क्या millions of dollars of budget है उनके, thousands of crores of computing power उनके पास, और सो तो वही, तो वो काफी खुश थे। तो ये काम कैसे करता है, तो वो एक मशीन लर्निंग मॉडल इस्तेमाल कर रहे हैं, पर मशीन लर्निंग मॉडल में क्या ट्रेनिंग डेटा गया, तो डेटा कैसे दिखता है जो इनसे ट्रेन किया गया। तो काफी अलग अलग ऑब्जर्वेशन होते हैं सूरज के, काफी अलग अलग वेवलेंथ में आप देख सकते हो। जैसे ये एग्जाम्पल जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इसे कहते हैं मैग्नेटोग्राम। ये आपको सरफेस मैग्नेटिक फील्ड्स दिखाता है, मतलब जो ब्लैक रीजन है वो अंदर जा रहा है और व्हाइट रीजन है वो आपके तरफ आ रहा है मैग्नेटिक फील्ड। भी काफी इंटरेस्टिंग है ये मैग्नेटोग्राम खुद में ही। तो मैं जो दिखा रहा हूँ वो है नासा का SDO स्पेसक्राफ्ट, ये करीब दस साल पहले लॉन्च हुआ था, अभी भी चल रहा है। फिर SDO से काफी सारा डेटा गया है, तो ये मैग्नेटोग्राम और अलग अलग ऑब्जर्वेशन, मतलब अगर आप वेवलेंथ चेंज करोगे ऑब्जर्वेशन का तो आपको अलग अलग लेयर्स दिखेंगे sun के, तो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ अलग अलग स्क्रीन के ऊपर। उसके बजाय नासा के स्टीरोसैट्स करके है, जो दो अलग सैटेलाइट्स है जो sun के आसपास घूम रहे हैं ऑलमोस्ट अर्थ ऑर्बिट में, तो वो अलग अलग एंगल से हमें व्यूज दिखा सकते हैं sun का, जो काफी इंटरेस्टिंग है खुद में। फिर नासा का गोज सैटेलाइट्स वगैरह भी है, जिसके ऊपर भी एक एक्सरे सोलर मॉनिटर वगैरह है। तो ऐसे काफी सारे सैटेलाइट्स का डेटा इन्होंने कलेक्ट किया और ट्रेन किया मॉडल को। क्या इंडिया के पास सोलर सैटेलाइट है? फिलहाल नहीं है, पर शायद अगले साल यानी 2022 या 2023 में आदित्य एल वन लॉन्च हो जाएगा। तो आदित्य एल वन भारत का फर्स्ट डेडिकेटेड सोलर सैटेलाइट होगा। मुझे पता है काफी लोग आदित्य एल वन के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो मांग रहे हैं, पर वो सही टाइम पे आएगा, ज्यादा अर्ली है फिलहाल। और भारत के दूसरे टेलीस्कोप्स का क्या, उसके बजाय हमारे पास दूसरे दो टेलीस्कोप्स है ग्राउंड के ऊपर। एक तो है कोडाईकनाल टेलीस्कोप या कोडाईकनाल ऑब्जर्वेटरी, तो जो आपको अभी इमेज दिखा रहा हूँ मैं स्क्रीन के ऊपर, वो था ट्वेंटी सिक्स अगस्त को जो इसने खींचा कोडाईकनाल ने। फिलहाल बारिश हो रही है तो कंसिस्टेंट डेटा नहीं है, कभी कभी डेटा होता है कभी कभी नहीं, तो रोज उन्हें फोटो खींचने नहीं मिलता है। और दूसरा है Udaipur solar telescope. Udaipur solar telescope ये काफी इंटरेस्टिंग टेलीस्कोप है क्योंकि एक लेक के बीच में टेलीस्कोप है और मैंने ये देखा है खुद। मैं एक रिसर्च कॉन्फ्रेंस के लिए गया था कुछ साल पहले उदयपुर, तो यहाँ मैं लेक को, लेक के पास जाके देखा इसे। मैंने बहुत ट्राई किया परमिशन लेने के लिए, फिल्म कर सकूँ तो अंदर जाके, पर नहीं हो पाया। तो Udaipur Solar Telescope का डेटा अवेलेबल नहीं था शायद बारिश की वजह से ही। अभी जैसे मैंने कहा, ये सब आप डेटा कंपाइल करोगे, मुझे नहीं लगता इंडियन टेलीस्कोप्स ये जो कोडाईकनाल और उदयपुर है वो जा रहा है, क्योंकि ये फिट नहीं होता जो उनके रिक्वायरमेंट्स उसके हिसाब से, पर फ्यूचर में आदित्य एल वन का डेटा जाएगा। अभी आपके पास ये सब डेटा है, अब आप डेटा से इन्फर कर सकते हो कि पास्ट में जब ये इवेंट हुआ था, ऐसे सिचुएशन था तो Solar Flare हुआ था कि नहीं। अब ये सब कंबाइन करके आप एक मॉडल बनाते हो बनाते हो जिसका इनपुट उसका करंट डेटा होगा और उससे आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि ये फ्लेयर होगा कि नहीं। अभी करंटली जो algorithm है उनका वो Solar Flares के ऊपर है। इनके पास इनफैक्ट एक डेडिकेटेड वेबसाइट भी है जहां पे एग्जैक्ट रिपोर्टिंग वगैरह होती है कि करंट डेटा कैसे दिख रहा है और कब कौन सा फ्लेयर पोटेंशियल है वगैरह, पर ये पब्लिक नहीं है। अगले साल पब्लिक होगी अर्ली 2022, तो जब भी पब्लिक होगी मैं आपको INSTAGRAM या Twitter पे इन्फॉर्म कर दूंगा। आप मुझे फॉलो कर सकते हो या Cessi को फॉलो कर सकते हो या Dr. Dibyendu को भी फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे। तो फिलहाल उनका काम हुआ नहीं है सीएमई के ऊपर, यानी कोरोनल मास इजेक्शन के ऊपर, ये Solar Flare पे ही है prediction. पर एनीवे जैसे मैंने बोला सीएमई को हमें एटलीस्ट एक दो तीन दिन का टाइम मिलता है, पर Solar Flare को वो नहीं मिलता है। तो ये काफी कूल काम था Cessi का। अब Cessi को जरूर फॉलो करो Twitter पे, बुलेटिन चाहिए तो आपको Space weather के। पर अभी इंडिया की मस्ती क्या, इंडिया की मस्ती जानने से पहले मैं बस thank you कहना चाहता था सब यूट्यूब मेंबर्स को फाइनेंशियली सपोर्ट करने को इस चैनल को। अगर आप you member नहीं हो तो जरूर, अगर आपसे हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन जाओ, बस 29 से ही स्टार्ट होता है। और यूट्यूब मेंबर से एक रिक्वेस्ट है कि आप में से आधे तो डिस्कॉर्ड पे हो नहीं, तो जरूर डिस्कॉर्ड पे आ जाओ, आपके पर्क सेक्शन में जाके मिलते हैं। इंडिया में हम सीरियसली नहीं लेते Space weather को, मतलब यूएस इतना तो सीरियसली नहीं या कनाडा इतना तो सीरियसली नहीं। अब क्यों? अब काफी लोग बोलते हैं कि इंडिया का लैटिट्यूड है जो है, हम जो है पोलर कंट्री नहीं है, मतलब ज्यादा ऊपर नहीं है हम, तो हमें ये ज्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, लोअर लैटिट्यूड में है ना हम लोग। पास्ट में भी जब Carrington event हुआ था तब मुंबई में भी टेलीग्राम लाइंस हुआ करते थे या टेलीग्राफ लाइंस हुआ करते थे, उनको इफेक्ट नहीं पड़ा था, पर जो ज्यादा ऊपर लैटिट्यूड थे उन्हें इफेक्ट पड़ा था। अब ये क्यों मुझे नहीं पता, ये हमारा सॉइल से रिलेटेड है या जो भी है। एक और फन फैक्ट ये है कि Carrington event जब हुआ था तब मुंबई, मुंबई में कोलाबा और अलीबाग में मैग्नेटोमीटर हुआ करते थे। इनफैक्ट उससे रीडिंग्स भी है, ये 1841 से है वहां पे। अभी क्या हुआ इस मैग्नेटोमीटर को, अभी ये कन्वर्ट हो गए और ये बन गए जियो मैग्नेटिक स्टडीज के लिए। आपने सुना होगा Indian Institute of Geo Magnetism, तो अभी ये सब पूरे इंडिया में है ये इंस्टीट्यूट और ये बहुत बड़ी और बहुत रेप्यूटेबल इंस्टीट्यूट है। तो ये एक और फन फैक्ट आपके लिए। पर, पर जैसे मैंने बोला, इंपॉर्टेंट नहीं है कि जस्ट because हम लोअर लैटिट्यूड में है मतलब हम इग्नोर करें इसे। हमें नहीं पता उस टाइप ऑफ इवेंट अगर आज होता तो क्या इफेक्ट होता इंडिया के ऊपर, तभी तो बस टेलीग्राफ लाइंस थी, राइट। एक और चीज जैसे मैंने बोला था, ट्वेंटी अगस्त वाले इवेंट का Solar Flare जो था वो सीधा सीधा इंडिया के ऊपर था और कुछ सालों में हमारे काफी स्पेस एसेट्स बढ़ेंगे। अभी ही कितने सारे सैटेलाइट्स हैं हमारे, फ्यूचर में और भी होंगे, ऊपर से गगनयान में हमारे एस्ट्रोनॉट्स भी होंगे स्पेस में तभी। तो Space weather पे फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया को डबल डाउन करना होगा। सब कंट्रीज इतने लकी नहीं होती कि इतने अच्छे रिसर्चर्स है जो Space weather पे रिसर्च कर सके। इंपॉर्टेंट है कि इन्हें अच्छे कंप्यूटिंग फैसिलिटीज दे, अच्छे सुपर कंप्यूटर्स दे। तो वही देखते हैं क्या होता है। इंडिया की बहुत बैड हैबिट है, हम कुछ कांड होने तक वेट करते हैं और फिर कांड होने के बाद उसके ऊपर काम करते हैं। आई होप इसके साथ ऐसा ना हो, पर क्या पता। बस यही था, ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Kartika Deval, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Harman Sangha, Narayan Prasad, Sumit Ronda, Himanshu Shankar, Gaurav Bajaj, Gagandeep Bhatia, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Khushboo Mehta, Akash Patel, एक एनोनिमस, तन्मय देशपांडे, विक्रम वर्मा, अभिषेक श्रीवास्तव, निशन कुमार, प्रिंस बंसल, विनय अग्रवाल और प्रीतम। सब मेंबर्स को बहुत शुक्रिया।